हेलो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाले हैं कि रिंगटोन सेट कैसे करें तो गाइस मैं आपको काफी आसान तरीका बताने वाला हूँ तो इसके लिए आपको mobile के settings में जाना है setting में जैसे ही जाएंगे यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा sound and vibration नाम का जो कि सभी mobile में इसी नाम से रहता है sound and vibration तो इस option पर click करना है जैसे click करेंगे यहाँ पर कुछ option देखने को मिलेंगे आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ringtone का option मिलेगा हो सकता है कि आपके phone में उपर ringtone वाला option मिले तो जहाँ भी इस प्रकार का option मिलेगा आपको उस पर click करना है जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर नीचे सिस्टम रिंग्टोन देखने को मिलेंगे बहुत सारे होते हैं आप इन में से किसी को भी लगा सकते हैं सुनकर जो अच्छा लगी उस पर क्लिक कर देंगे वो यहाँ पर लग जाएगा लेकिन अगर आप चाहते हैं अपने फाइल मेनेजर से किसी गाना को या रिंग्टोन को लगाना जो कि आप पहले से ही रखे हैं तो सबसे उपर आन दिश डिवाइस का उप्सन मिले गया या इस प्रकार कुछ लिखा रहेगा तो आपको इस पर क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे सभी याँ पर आपके सौंग्स आ जाएंगे अब जो आप लगाना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक कर देना है देखे मैंने इस पर क्लिक कर दिया है लग चुका है बैक आते हैं इसी तरीके से अगर आप सीम 2 पे लगाना चाहते हैं तो सीम 2 पे भी क्लिक यहां से कर देना अब अगर यह चाहते हैं आपकी सीम 1 पे अलग रिंग टोन हो और सीम 2 पे अलग रिंग टोन हो तो भी आप लगा सकते हैं देखिए यहां पर SIM1 पर हमने लगाया है यह वाला SIM2 पर क्लिक करते हैं, यहां अगर SIM1 वाला ही लगाना चाते हैं तो लगा सकते हैं, उपर सेम एज SIM1 का उप्सिन मिलेगा इस पर क्लिक कर देंगे, तो जो रिंग्टोन SIM1 पर बजेगा वही SIM2 पर भी बजेगा, लेकिन अग आपको अलग लगाना रहेगा, तो यहां पर on this device पर क्लिक करना है, अगर यह चलू रहेगा उपर वाला, तो इसे बंद कर देना, तो अब हम इस पर नीचे वाले पर क्लिक करते हैं, यहां से दूसरे को लगा सकते हैं, तो यहां पर देखिए दोनों SIM2 पर अलग अलग तो वडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए, थैंक यू